पत्ति दे वलो अपनी पत्ति दे नाल शर्याम बाजार दे विच्ट कुट मार की ती गई क्या जा रहे है कि आइफोन उस दे सर दे विच्ट मारके सिर्वी पार दिता हालाकि पतनी लहु-लोहान खलत दे विच हस्पताल ज़ाए इलाज करृआँ दे ले ते उत्ते उसने अपने पती दे ऊते काफी गंबीर इलजाम लगात ने पतनी दा कहना है कि उस दा अपने पती ना छे महीने पहला ही तलाख हो चुका है पर उस दा पती उसनु जित्ते भी मिल दा ओथे ही कोटमार करनी शुरू कर देंदा ते हुण अपनी पैन दे कोड स्पा सेंटर लो दे आने आई ची अते जदों अपनी पैन नो मिल के वापिस कार जारी ची ता अचानक ही उस दा पती उसनु रस्ते दे विच मिल गया अते उसने मुड़तों कोटमार करनी शुरू कर दिती हलाकि पती दे नाड उसे कई दोस्त भी दस्ते जारे ने हलाकि पती दे वलो कोटमार कीती गई है जिस तो बाद ओर लड़की काफी गंबी रूपनार जखमी हो जान दिया है अते उसनु हस्पिताल दे विच इलाजली दाखिल करवाया गया तिलहाल लड़की ने हुण है कि जित्ते वी उद्धापती उसनों मिल दे उत्ते योग पुटमार करनी शुरू कर दिन दे कुछी क्या हुआ कि आपके साथ है कुछ नहीं हुआ ओपीस के से मैं निकल के घर जा रही थी तो मेरत लाग को हो गए मतलब 6 महिने से ज्यादा हो गए मेरा कोई रिस्ता नही कुछ भी नहीं है एक कोई समान भूल गई दुबारा ओफिस के लिए गई उन्होंने तो मतलब मार पीट पर उन्हों ने मेरा सिर्फार दिया और वो चार पास लोग थे और मैं अकेली ऑफिस से निकली और ओफिस के पास मेरे साथ एक सफाईवला लड़का होता वो हाँ अ उनका पेस है मसाज का घृष से उनका कि लुद्याव है यह भाई Васज उन्हों ने फोन से मारा अ के फढ़ नोने लाटो यह फोन बहु 세ट अगत क्या झाल讲 आने कोई वाजा नहीं है जब सब नवादेगि सब्सकुछ थीक है फिर मैंने मैंने किया थीक है थीक है इसके बाद मी बोलते हैं सब कुछ खवकित है पर वह तहलो है कि बाजुद मेरे वाज उन्दर शचोन कर थे हैं नूम नहें हुगए concealed मेरो को आठ नो महीने होगे आप कया काम करती है कि कुछ भी नहीं हुआ। में तो सट में रहती हूं अभी आयू तो मैं ओफिस गई थी तो उन्होंने क्या किया शीज्छ ऑपिस नीकलते है तो आप वहां पर गए तो इन्हों ने वहां पर आपको दीख लिए तो इतने में ये मारा क्या है इन्हों ने फोन उठा के मारा और उनके साथ में पांचे लड़के थे और लड़कों को मैं सब को जानती हूं जो भी थे मैं जानती हूं जानती हूं रहमत थे और स्याम नाम क बहुत मारा था उनलड के साथ भी रहता है जब तलाग के बाद किसी और के साथ रह सखता है तो फिर मेरे पर मेरे उसका कोई हो नहीं है. वो अपनी लाइप में कुछ भी करें और मेरम जब सब कुछ खतम है तो मैं अपनी लाइप में कुछ करो कहीं भी आओ जाओ जो मर्धी करो मेरे इसे कारणों से महार पीटोर ने की अब क्या चानी है मेरे को पर्चा कराना है क्योंकि अब तक तो त्लाग हो गया तो मैंने कुछ भी नहीं लिया था अब तो मैं हर चीज मे लुआ दी क्योंकि जब आएसे तुम रास्ते में मेरे को टॉचर करोगे मैं कैसे चोड़ दूँगी ये पर्चा ही करेंगे उस पर